गुड मॉर्निंग एवरीवन दोस्तों, आज है नाइनटीन ऑफ मई 2022 और हम लोग करने वाले हैं the Hindu newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह फिर से कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स आपके लिए लेके आया हूं। दोस्तों एक बार ब्रीफली देख लेते हैं आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक करने वाले हैं। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है वो है हमारे सुप्रीम कोर्ट से और तमिलनाडु से, क्योंकि राजीव गांधी जी की किलिंग में जो कन्विक्ट इन्वॉल्व थे उनको फाइनली रिलीज कर दिया गया है by Supreme Court by using the power of under article 142। उसके बाद जानेंगे दोस्तों थोड़ा सा Human Rights Commission के बारे में, पोल्यूशन के रिगार्डिंग Human Rights Commission ने कुछ बात कही है उसके बारे में देखने वाले हैं। उसके बाद जानेंगे NATO के एप्लीकेशन के बारे में, इंडिया के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, फिर भी थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग देख सकते हैं। इंटरनेशनल हैपनिंग्स क्योंकि होती हैं कभी कभार एग्जाम में वो पूछ लेता है। उसके अलावा NRC के बारे में थोड़ा सा जानेंगे क्योंकि इसको लेके अभी कुछ कंफ्यूजन हो गया है between different organisations and all that. उसके अलावा जीएस पेपर थ्री से हम लोग कुछ टॉपिक कवर करने वाले हैं। WMO की रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे। WMO यानी कि वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो इस टॉपिक को हम लोग कवर कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने कुछ बात कही है specially for like climate change, impact on migration and वो सारी बातें उन्होंने कही हैं, तो इसके बारे में जानेंगे। Gini Coefficient हमारे लिए एक नया टॉपिक है इकोनॉमी वाले सेक्शन से, तो यहाँ पे जानेंगे Gini Coefficient क्या होता है, लोरेंज कर्व क्या होता है और इनकम इनइक्वालिटीज का क्या रिलेशन है। फिर देखेंगे थोड़ा सा Droughts के बारे में, ये क्या बात कर रहा है। Droughts इंडिया में पिछले आ, काफ़ी सालों से Droughts के चांसेस बढ़ रहे हैं। वर्ल्ड ओवर Droughts का क्या ट्रेंड है, फ्यूचर में क्या ट्रेंड रहने वाला है, इसके बारे में बात करेंगे। फिर दो editorial हमारे सामने है, Pan- India Cinema और UGC's New Guidelines. थोड़ा बहुत जानेंगे, बहुत ज़्यादा ऐसा कंटेंट नहीं है जहां से क्वेश्चन बनाया जा सकता, बट एनीवेज तो एक बार देख लेते हैं ब्रीफली आज हम लोग कौन कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं। एक्चुअली आज की अगर हम लोग बात करें आज के दिन में, तो 1934 में रस्किन बॉन्ड, इनकी बुक्स आपने बहुत सारी पढ़ी होंगी है ना, बचपन में अभी भी कुछ लोग पढ़ते होंगे। तो ये बहुत बड़े राइटर हैं इंडिया के और भैया मसूरी में पैदा हुए, एंग्लो इंडियन है बेसिकली ये। इनके पिताजी वो ब्रिटिशर्स थे, फिर बाद में ये लोग ये इंग्लैंड चले गए, वहाँ से कुछ सालों उन्होंने पढ़ाई की, लेकिन इंग्लैंड में इनका मन नहीं लगा, फाइनली इंडिया में आ गए और तब से इंडिया में ही हैं। भैया बहुत सारी बहुत सारी बुक्स लिखी हैं इन्होंने, हंड्रेड्स ऑफ बुक्स, खासकर बच्चों के लिए बहुत सारी बुक्स लिखी हैं इन्होंने, नेचर के बेसिस पे बहुत सारी बुक्स लिखी हैं और इनको पद्म भूषण, पद्मश्री और साहित्य अकादमी अवार्ड वगैरह बहुत दिया गया है। वैसे तो आज के दिन जो है जमशेद जी टाटा जी का टाटा जी का भी जन्मदिन भी है, जिन्होंने टाटा ग्रुप की स्थापना की थी, तो उनके बारे में पढ़ना चाहो तो आप वो भी पढ़ सकते हो। फ्रंट पेज पे देख लेते हैं आज कौन सी न्यूज़ है। सबसे पहले वही है सुप्रीम कोर्ट फ्रीज पेरारिवलन, ठीक है, तो पेरारिवलन जी को उन्होंने कर दिया है रिलीज, ठीक है। देखिए क्या मामला है, नाइनटीन नाइनटी वन में क्या हुआ था, you know Rajiv Gandhi ji की जो उनको एक समय सुसाइड बॉम्बर थी और उन्होंने अपने आप को ब्लास्ट कर दिया था, जिससे उनकी मृत्यु हो गई थी और कई सारे लोग और भी मारे गए थे। उस समय का ये केस है, क्योंकि उस समय जो पेरारिवलन थे इनकी उम्र थी सिर्फ उन्नीस साल।
सिर्फ 19 साल की उनकी उम्र थी और इनके ऊपर ये इल्जाम लगाया गया कि उस बम को बनाने के लिए, बेसिकली उस बम को बनाने के लिए जिस बैटरी की रिक्वायरमेंट थी वो बैटरी इन्होंने अरेंज किया था, इसीलिए इनको उस समय गिरफ्तार किया गया। और एक्चुअली 26 लोगों को गिरफ्तार किया गया था, जिसमें से 4 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई थी, कुछ लोगों को लाइफ इंप्रिजनमेंट में दिया गया था और 19 लोगों को छोड़ दिया था। ये उस समय का केस है। लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इनकी लाइफ इनकी डेथ सेंटेंस को लाइफ इंप्रिजनमेंट में कन्वर्ट कर दिया था। फिर बाद में जब इन्होंने मर्सी पिटीशन लगाया, आ, सुप्री-, उसमें सुप्रीम कोर्ट में जो है मर्सी पिटीशन एक्चुअली प्रेसिडेंट के पास लगाया था, तो उस, आ, प्रतिभा पाटिल जी जो थी प्रेसिडेंट, उन्होंने इनकी, आ, मर्सी प्ली को रिजेक्ट कर दिया था। फिर क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट ने वो केस ऐसे जो है <clears throat> आगे साल दर साल चलता रहा, या ये साल वाले आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है। फिर जब इनकी मर्सी पिटीशन को कर दिया गया तो तमिलनाडु की सरकार ने वहां के गवर्नर को लेटर लिख के क्या कहा कि भैया उसको कम्यूट करने की बात कही गई, ठीक है। तो वो कम्यूट कर, पहले ही लाइफ इंप्रिजनमेंट में तो थे ही, तो फिर बाद में इनको बेल पे छोड़ दिया गया, पैरोल पे छोड़ दिया गया, और फिर वो मामला जो है गवर्नर के पास चला गया, क्योंकि तमिलनाडु की कैबिनेट ने गवर्नर को बोला कि आप इनको रिलीज कर दीजिए, लेकिन गवर्नर ने उसके ऊपर कोई एक्टिविटी नहीं किया। कई सालों तक वो गवर्नर के पास लेटर जो है एज इट इज पड़ा रहा, रिकमेंडेशन। और अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 161 गवर्नर, अ, के पास ये पावर होती है कि वो ये कर सकता है, है ना, कम्यूट कर सकते हैं, रिमीट कर सकते हैं किसी भी, अ, पनिशमेंट को, उनके पास पावर होती है। तो गवर्नर से जब सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आप जल्दी से इस पे कुछ कीजिए, तो गवर्नर ने वो प्रेसिडेंट के पास भेज दिया रिकमेंडेशन के लिए। लेकिन अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 161 ये कब पावर कंप्लीटली गवर्नर की होती है, प्रेसिडेंट के इस पे कोई रोल नहीं होता है। तो प्रेसिडेंट का वैसे भी इसमें कोई रोल था ही नहीं। फिर बाद में सुप्रीम कोर्ट ने वार्निंग दिया और कहा कि देखिए अगर जल्दी से आप कुछ एक्शन लीजिए, अदरवाइज तो मैं खुद एक्शन लूंगा। फाइनली जो है सुप्रीम कोर्ट ने अभी उनको कर दिया है रिलीज, ठीक है। पैरोल पे तो ये पहले से काफी समय से बाहर थे ही, और पिछले साल इनको बेल भी दे दी गई थी, तो वो बेल लगातार एक्सटेंड हो रही थी और फाइनली इनको रिलीज कर दिया गया। अच्छा, <coughs> ये रिलीज, इस रिलीज का मतलब ये कतई नहीं है कि इनको, इनके, इनको पार्डन कर दिया गया। No, pardon is a different thing. Supreme court का कहना है क्योंकि इन्होंने जेल में इतने साल बिता दिए हैं और इनका जेल में बिहेवियर भी ठीक रहा है, इसीलिए इसको रिलीज किया जा रहा है इन दैट सेंस। लेकिन पार्डन एक डिफरेंट चीज है, इसका मतलब ये नहीं है कि इन्होंने वो क्राइम नहीं किया था, ये एक बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट चीजें हैं, ठीक है। तो ये जो इनको अधिकार दिए गए हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार दिए गए हैं, आर्टिकल 161 में समझ लीजिए या 72 में समझ लीजिए, प्रेसिडेंट पार्डन करते हैं, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। उस पार्डन का मतलब ये नहीं होता कि उस जो आदमी है जो, अ, कन्विक्ट है उसने क्राइम नहीं किया है। क्राइम करने के बावजूद भी उनको रिलीज किया जा सकता है अगर उन्होंने एक अच्छा खासा समय जेल के अंदर स्पेंड कर दिया हो, उनका बिहेवियर ठीक ठाक रहा हो, और अगर जुडिशरी को ये लगता है कि इसके अंदर सुधार हो गया है, रिफॉर्म हो गया है, तो वो किया जा सकता है, ठीक है।
तो ये जो है थोड़ा सा टॉपिक था, आप इसको और ज़्यादा डिटेल में जाना चाहो तो इसको देख सकते हो। इथेनॉल ब्लेंडिंग को लेके हमारे यहाँ पे एक आर्टिकल है, प्रीवियसली हम लोग इसमें कई बार कर चुके हैं। तो सरकार का कहना है कि हम लोग अपने जो डीजल पेट्रोल रहता है ना, उसके अंदर 20% इथेनॉल की ब्लेंडिंग करेंगे। मतलब ये है कि आने वाले समय में जब हम लोग गाड़ी में पेट्रोल डलवाएंगे तो उसके अंदर 20% इथेनॉल भी होगा। अब इथेनॉल जो है वो एक यू नो बायोफ्यूल है। इथेनॉल को बहुत सारी चीज़ों से बना सकते हैं हम लोग, जो मतलब जो बायोलॉजिकल वेस्ट होता है उससे हम लोग बना सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जब 20% की हम लोग ब्लेंडिंग करेंगे तो जो हम इंपोर्ट करते हैं पेट्रोल, है ना, मतलब क्रूड ऑयल पेट्रोल करते हैं, उसके ऊपर हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाएगी। तो एक तरह से ये आत्मनिर्भरता की तरफ समझ लीजिए क्या वो चीज़ें हैं। और इसमें इंजन के अंदर भी बहुत सारे चेंजेस वगैरह करने की जरूरत हमें नहीं पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि व्हीकल्स के अंदर एक नया इंजन कॉन्फ़िगरेशन वगैरह डालने की जरूरत है। इसके बारे में हम लोग पहले बात कर चुके हैं, थोड़ा बहुत टॉपिक <coughs> सॉरी आप यहाँ पे पढ़ना चाहो तो इसको पढ़ सकते हो। <coughs> चलिए अब जानते हैं अगले टॉपिक के ऊपर दोस्तों। अगला टॉपिक देखिए, कल के टॉपिक में थोड़ा आपको बताना चाहूंगा, कल कुछ कंफ्यूजन हो गया था। एक्चुअली कल हुआ ये कि जब हम लोग टॉपिक कर रहे थे उस समय हम लोगों ने टॉपिक किया था फिलिप्स कर्व वाला टॉपिक किया था ना, और फिलिप्स कर्व में हम लोगों ने बात की थी ग्रोथ की और एंड और अनएम्प्लॉयमेंट की, है ना। तो उसके अंदर डायग्राम जो है वो इस तरह से बना था। एक्चुअली अगर इस डायग्राम को आप कंसिडर करते हो तो एक तरफ आपका इन्फ्लेशन आ सकता है, एक तरफ आपका एम्प्लॉयमेंट आ सकता है, है ना, क्योंकि ये डायरेक्ट रिलेशन का होता है। इनडायरेक्ट रिलेशन में आप ये कर सकते हैं, अगर आपको अनएम्प्लॉयमेंट वाला बनाना है तो आप ये बना सकते हो, अनएम्प्लॉयमेंट इस साइड में लेंगे और जो है <coughs> इन्फ्लेशन रेट इस साइड में लेंगे। ये एक्चुअली में फिलिप्स कर्व है, ठीक है, जो कि फिलिप्स ने एक्चुअली में दिया था। तो इनडायरेक्ट रिलेशन है between inflation rate and unemployment, direct relation होता है इन्फ्लेशन रेट और एम्प्लॉयमेंट में। तो जैसे जैसे इन्फ्लेशन इंक्रीज होता है उसी वैसे वैसे एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होता है, जैसे जैसे इन्फ्लेशन इंक्रीज होता है अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, वो डिक्रीज होता है बेसिकली, जो ये दिखा रहा है। तो ये है हमारा एक्चुअली में फिलिप्स कर्व, और यूजुअली नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के लिए हम लोग इसका भी यूज कर लेते हैं, आ, क्योंकि ग्रोथ और एम्प्लॉयमेंट के रिलेशन बनाना समझना ज़्यादा इजी रहता है रादर देन अनएम्प्लॉयमेंट। तो ये थोड़ा सा आप उसमें जो है चेंजेस कर सकते हो, ये वाला डायग्राम बना सकते हो अपने एग्जाम में रादर देन दिस, ठीक है। ये समझाने के लिए यूज कई बार कर दिया जाता है। तो यहाँ पे कल जो है हम लोगों ने गलती से अनएम्प्लॉयमेंट लिख दिया था, लेकिन जो चीज़ आपको बताई की थी थियरी में that was completely right, okay, only diagram was little bit tweaked. Anyways <coughs> sorry यार थोड़ा कफ है मुझे। अगले टॉपिक में बढ़ते हैं दोस्तों, NHRC flags pollution effect on the human beings. तो देखिए जो Human Rights Commission है इंडिया का, वो हर उस चीज के बारे में बात कर सकता है जिससे इंडिया में डायरेक्टली और इनडायरेक्टली ह्यूमन राइट का वायलेशन कहीं ना कहीं हो रहा है, उसके बारे में बात कर सकता है। तो इनका कहना है कि पोल्यूशन की वजह से भी ये चीजें होती हैं। जब पोल्यूशन होता है तो लोगों की हेल्थ इंपैक्ट होती है।
है ना। लोगों की हेल्थ इंपैक्ट होती है, इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन होता है, लोगों की जो लाइफ यूजुअली चलती है उनको डिसीज होते हैं, हमारा एनवायरमेंटल का कंप्लीटली जो है डिस्ट्रक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से ह्यूमन राइट्स जो है वो लोग पूरी तरह से एंजॉय नहीं कर पाते। अब मान लीजिए हमारा एक ह्यूमन राइट है, right to have clean air, ये हमारा एक ह्यूमन राइट है, लेकिन बिकॉज ऑफ पोल्यूशन हम लोग क्लीन एयर हमें नहीं मिल रहा है, पोल्यूटेड एयर हमें मिल रही है। तो ये कहीं ना कहीं हम लोग पोल्यूशन की वजह से अपनी ह्यूमन राइट्स को प्रॉपरली एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, जो कि NRC, NR, NHRC ने अपनी रिपोर्ट में कहा है। इनका कहना है कि सरकार को किस चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए। सरकार जो पोल्यूटर्स होते हैं, जो बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, फैक्ट्रियां वगैरह होती हैं, जो पोल्यूशन करती हैं, उनको रोकना चाहिए, पहली बात ये। दूसरी बात, जो व्हीकल पोल्यूशन होता है जैसे बड़ी बड़ी अर्बन सिटीज में होता है, इसको प्रिवेंट किया जाना चाहिए। उसके अलावा जो जो नई नई फैक्ट्रियां लगाई जाती हैं उनको क्लियरेंस दिया जाता है एनवायरमेंट मिनिस्ट्री वगैरह की तरफ से, वो प्रॉपर तरीके से ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, प्रोसेस पूरी ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। जो हम लोग एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट करते हैं वो पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और अच्छे तरीके से होना चाहिए। उसके अलावा देखिए ये बहुत ही एक इंटरेस्टिंग मुझे लगा ये सजेशन इनका कि हाई कोर्ट को जैसे हम लोग करते हैं ना, क्रिमिनल कोर्ट में हम लोग जो है फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बना देते हैं, सीबीआई के फास्ट ट्रैक कोर्ट्स होते हैं, ईडी के फास्ट ट्रैक कोर्ट्स होते हैं, रेप वगैरह के जब केसेस आते हैं तो उनको भी यू नो डिस्पोज करने के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनाए जाते हैं। तो वैसे ही एनवायरमेंटल कोर्ट्स भी बनाए जाने चाहिए जो फास्ट ट्रैक होने चाहिए और एनवायरमेंटल लॉज की वायलेशन वगैरह जो होती है वो यहाँ पे उसकी अच्छे से सुनवाई कर सकें। बेसिकली ये उन्होंने कुछ बढ़िया बढ़िया रिकमेंडेशन दी है। एनएचआरसी की जब हम लोग बात करते हैं, ये पूरा लक्ष्मीकांत से आप इसको इजीली आराम से पढ़ सकते हो, वैसे मैंने कंटेंट आपके लिए डाल दिया है। एनएचआरसी बेसिकली जो है 1948 में जो है हम लोगों ने universal declaration of human right किया था यूनाइटेड नेशंस के अंदर में। उसके बाद सरकार ने फिर फाइनली इंडिया में एक इंडिपेंडेंट स्टैट्यूटरी बॉडी बनाई थी 1993 में, इसी को इंप्लीमेंट करने के लिए बेसिकली, ठीक है। <coughs> बाद में 2006 के अंदर इसको में हम लोगों ने इसको अलग से अमेंडमेंट भी किया गया था। अगर हम लोग इसकी कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर जो है ये मल्टी मेंबर बॉडी होती है, जिसमें एक चेयरमैन होते हैं और चार दूसरे मेंबर होते हैं। और a person who has been a chief justice of India और a जज of Supreme Court is the chairman. तो चेयरमैन चेयरमैन कौन होता है? या तो सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस होते हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के जज होते हैं। तो छोटी मोटी संस्था नहीं है भैया, बहुत बहुत बड़ी संस्था है, ठीक है। और इसके जो मेंबर होते हैं, चेयरपर्सन मेंबर होते हैं, वो तीन साल के लिए बेसिकली ऑफिस में होते हैं या फिर जब तक उनकी सत्तर साल की उम्र नहीं होती है। देखिए सिक्सटी फाइव में तो रिटायर होते हैं, रिटायर होने के बाद वो एन एक दो साल वो आ, उनका कूलिंग ऑफ पीरियड भी होता है, फिर उसके बाद इनको चेयरमैन बनाया जाता है। तो डेफिनेटली सत्तर साल की एज तो हो ही जाती है, है ना, मोस्टली केसेस में। तो वो चीज़ें हैं। और रिमूवल करने के लिए देखिए कैसे जो है रिमूव किया जाता है। They can be removed only on the charge of the proved misbehaviour और the incapacity. It if proved by inquiry conduct by the Supreme Court जज। तो सुप्रीम कोर्ट के जज जो है वो इंक्वायरी करते हैं, अगर पाया जाता है कि ये मेंबर या चेयरमैन उनका बिहेवियर ठीक नहीं है या फिर वो कैपेबल नहीं है अपनी ड्यूटीज को फुलफिल करने के लिए, तो उनको रिमूव बेसिकली किया जा सकता है। और ठीक है, तो थोड़ा बहुत आप ये कंटेंट यहाँ से आराम से पढ़ सकते हो। लक्ष्मीकांत से आप इसको जाके पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कंटेंट दिया हुआ है और एग्जाम में यहाँ से फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं।
अगला जो टॉपिक हमारे सामने है वो है पास्ट सेवन इयर्स वार्मेस्ट। WMO ने कहा है, वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि पिछले सात साल सबसे गर्म साल रहे हैं। हालांकि 2021 में कोई ऐसा रिकॉर्ड नहीं टूटा, बट स्टिल पिछले सात साल सबसे गर्म रह रहे हैं। 2021 में रिकॉर्ड इसलिए नहीं टूटे क्योंकि 2021 जो है थोड़ा सा कंपैरेटिवली और सालों के कंपैरिजन में थोड़ा सा ठंडा था, क्योंकि उसमें ला नीना इवेंट चल रहा था। ठीक है, ला नीना इवेंट क्या होता है, जब हम लोग पैसिफिक ओशन की बात करते हैं तो एक तरफ हमारा ऑस्ट्रेलिया आता है और दूसरी तरफ हमारा जो है यू नो साउथ अमेरिका होता है, साउथ अमेरिका रहता है, एक तरफ हमारा ऑस्ट्रेलिया रहता है। तो ये पैसिफिक ओशन है बेसिकली। ठीक है, इस पैसिफिक ओशन में इधर होता है पेरुवियन करंट, देखिए हम लोग इसको बहुत बार कर चुके हैं, पेरुवियन करंट होता है, इसी इस तरफ जो है ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट होता है। ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट जो है यूजुअली वार्म करंट होता है और हमारा जो पेरुवियन करंट होता है ये कोल्ड करंट होता है। तो ला नीना ईयर में क्या होता है, पेरुवियन करंट जो कोल्ड होता है ये और ज्यादा कोल्ड हो जाता है और हमारा जो ईस्ट ऑस्ट्रेलियन करंट होता है ये और ज्यादा वार्म हो जाता है। बेसिकली हमारा जो सेंट्रल पैसिफिक है ये कोल्ड हो जाता है, है ना, ये जो कोल्डनेस है ना वो थोड़ी इंक्रीज हो जाती है बेसिकली, इसे कहते हैं ला नीना। तो जब पैसिफिक सेंट्रल पैसिफिक ओशन में कूलिंग इंपैक्ट होता है तो ये एक तरह से आप ये कह लीजिए पूरे का पूरा हमारा जो अटलांटिक ओशन है ये थोड़ा कूलिंग हो जाता है इसमें। इसलिए ट्वेंटी और 2021 में जो है 18 से 20 महीने तक लगातार ला नीनो इंपैक्ट रहा, जिसकी वजह से थोड़ा सा कूलिंग यहाँ पे रहा, तो ये इन्होंने कहा है। दूसरी बात इस रिपोर्ट में ये भी कही गई है कि क्लाइमेट चेंज के हम लोग चार इंडिकेटर होते हैं जिससे हम लोग ये कह सकते हैं कि हाँ भैया एक्चुअली में क्लाइमेट चेंज हो रहा है। जैसे ग्रीन हाउस गैस कंसंट्रेशन, ये तो बहुत ऑब्वियस सी बात है, CO2 मीथेन वगैरह बढ़ जाता है तो वो तो है ही। सी लेवल राइज, ये भी एक इंडिकेटर होता है क्लाइमेट चेंज का। ओशन हीट ऑफ कोर्स, जब ज्यादा CO2 होगा, क्लाइमेट चेंज होगा, हीट बढ़ेगा तो बहुत सारे हीट हमारे ओशन के अंदर जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है। ओशन एसिडिफिकेशन ऑफ कोर्स, क्योंकि कई सारे एसिड होते हैं, स्पेशली अगर आप CO2 की बात करो, CO2 जो है वाटर के अंदर सोल्यूबल होता है और जब जितना पानी CO2 के अंदर, जितना CO2 वाटर के अंदर सोल्यूबल होगा उतने ही ज्यादा हमारे वाटर की एसिडिसिटी भी बढ़ेगी। And as a result of climate change we are releasing lot of CO2 in our atmosphere, and because water is getting warm, more and more CO2 is getting dissolved in our ocean water, and as a result of that acidi-, acidification is increasing, and that acid water is very dangerous for our, uh, marine life and our coral reefs and all that. So you need to, uh, just look into that. Solution इन्होंने वही बताया जो घिसा पिटा सॉल्यूशन है कि रिन्यूएबल एनर्जीज का यूज करना चाहिए, है ना, क्लीन एनर्जी का भैया आप यूज करिए, सोलर पावर, पावर प्लांट का यूज करिए, स्टेबल पावर प्राइस होने चाहिए, सस्टेनेबल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए, वही जो बड़ी बड़ी बातें हमेशा की जाती है इस तरह की चीजों में। अगला जो आर्टिकल है वो है Deborah Flack's data on the consumption spending. Actually ये जो है इसमें एक वर्ड का यूज किया गया है जिसे कहा गया Gini Coefficient. इस आर्टिकल अगर आप पढ़ोगे ना तो Gini Coefficient वर्ड का यूज किया गया है। बेसिकली ये क्या कहता है?
ये आर्टिकल ये आर्टिकल क्या, देखिए इंडिया में क्या रहता है, हम लोग पहले जब हमारे पास एनएसएसओ हुआ करता था, अब तो एनएसएसओ नहीं है क्योंकि एनएसओ बन गया है, उसको हम लोगों ने जो है सीएसओ के साथ मर्ज कर दिया है। जब एनएसएसओ हुआ करता था तो हमारे देश में जो हाउस होल्ड जो कंज्यूम करते हैं उनके बेसिस पे सर्वे किया जाता था, जिससे ये पता चलता था हमारी कंट्री में कि भैया यहाँ पे चीज़ों को कंज्यूम करने का पैटर्न क्या है, मतलब गरीब आदमी क्या कंज्यूम कर रहा है, अमीर आदमी क्या कंज्यूम कर रहा है, वो सब देखा जाता था, जिससे हम लोग ये जान सकते थे कि हमारी कंट्री में इनकम इनइक्वालिटी कितनी है और इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, वो हम लोग पहचान सकते थे। लेकिन 2011, 2011-12 के बाद का हमारे पास डेटा ही नहीं है, क्योंकि पिछला जो डेटा एनएसएसओ का आया था वो 2017-18 में आया था और उस रिपोर्ट को सरकार ने ब्लॉक कर दिया, जिसे हम जिसे हमें आज तक पता ही नहीं है कि पिछले 10 सालों में हमारे कंट्री में इनकम इनइक्वालिटी कितना इंक्रीज हुआ है, डिक्रीज हुआ है। ऑफकोर्स इंक्रीज हुआ है, बट यस अब जो है सरकार का ये एक इंडिकेशन दिया है सरकार ने कि शायद एनएसओ उस सर्वे को दोबारा से कर सकती है ताकि हमारे पास एक प्रॉपर डेटा तो हो। यार जब आपके पास डेटा ही नहीं होगा तो आप उसके फिर स्टेप कैसे ले सकते हो? तो स्टेप लेने का सबसे सबसे बेसिक चीज तो यहाँ आपके पास डेटा होना चाहिए। तो Gini Coefficient एक ऐसा कोफिशिएंट होता है जो किसी भी कंट्री में इनकम इनइक्वालिटी को इंडिकेट करता है। और Gini Coefficient निकालने के लिए जो है एक लोरेंज कर्व होती है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, आ, ये ये लो है लोरेंज कर्व होती है, ठीक है, एक तरह से। और जो है लोरेंज कर्व क्या इंडिकेट करती है कि किसी भी कंट्री में जो आ, जो इनकम इनइक्वालिटी है वो कितना हो रही है, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन कितना हो रहा है, टॉप टेन परसेंट लोगों के पास कितना पैसा है, बॉटम नाइन्टी परसेंट के पास कितना पैसा है, वो सब लोरेंज कर्व के द्वारा देखा जाता है। और लोरेंज कर्व के बेसिस पे हम लोग Gini Coefficient निकालते हैं। बेसिकली Gini Coefficient, ये जो आपको डॉटेड लाइन दिख रही है ना, ये परफेक्ट इक्वालिटी की लाइन होती है। जब किसी कंट्री की इनकम डिस्ट्रीब्यूशन और वहां की पॉपुलेशन जब इस परफेक्ट लाइन के ऊपर होती है, इसका मतलब ये होता है कि वहां पे इनकम इनइक्वालिटी बिल्कुल परफेक्ट है। 50% लोगों के पास 50% वेल्थ है, बचे हुए 50% के पास 50% वेल्थ है, ये मतलब होता है। लेकिन जैसे जैसे ये Gini Coefficient इस परफेक्ट कर्व से पीछे हटता रहता है, इसका मतलब उस कंट्री के अंदर इनइक्वालिटी बढ़ रही है और इसे कहा जाता है लोरेंज कर्व। अब आप ये मान के चलिए कि बाई चांस अगर यहाँ पे आ गया, इस इसके ऊपर बिल्कुल ऐसे आ गया, इसको कहते हैं परफेक्ट इनइक्वालिटी। और अगर वो डॉटेड लाइन के ऊपर आ गया तो इसे कहते हैं परफेक्ट इक्वालिटी। मतलब अगर वो यहां पे आ गया, देखिए मैं इसको रेड लाइन से कर रहा हूं, यहां पे आ गया, अगर लोरेंज कर्व यहां पे आ गई, इसका मतलब ये है कि उस कंट्री में जितनी भी वेल्थ है, जितनी भी इनकम है, वो सिर्फ एक इंसान के पास है, ये मतलब होता है। मतलब अगर उस कंट्री की जीडीपी अगर सौ रुपए है तो सारी सौ के रुपए एक आदमी के पास है और 99% लोग जो है वो खाली बैठे हुए हैं, उनके पास कुछ भी पैसा नहीं है, अगर उसकी पॉपुलेशन सौ है। लेकिन अगर वो डॉटेड लाइन पे है, डॉटेड लाइन का मतलब ये होता है कि सौ आदमियों के पास सौ रुपए हैं और हर आदमी के पास एक रुपया है, परफेक्ट इक्वालिटी होती है, ठीक है, इसे कहते हैं Gini Coefficient. तो जितना ज्यादा डॉटेड लाइन से दूर जाते हो उतना ही ज्यादा आपकी कंट्री के अंदर इनइक्वालिटी होती है।
तो अगर हम वर्ल्ड ओवर देखें इनकम इनइक्वालिटी के बारे में, आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो कि जो कंट्री में जिसमें डार्क ग्रीन है, वैसे डार्क ग्रीन की एक ही एक ही कंट्री में नजर आ रहा है, तो यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छी जो है इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है और इनइक्वालिटी काफ़ी कम है। जो कंट्री आपको रेड कलर के दिखाई दे रही है भैया, यहाँ पे भयंकर इनइक्वालिटी है, कुछ गिने चुने लोगों के पास ही पैसा है, बाकी लोगों के, के पास कतई बिल्कुल भी पैसा नहीं है। इंडिया देख सकते हो ये थोड़ा सा ब्लूइश कलर है, इंडिया, <clears throat> पाकिस्तान, बांग जो है इन कंट्रीज को आप देख सकते हैं, कुछ अफ्रीकन कंट्रीज को देख सकते हैं। इनमें जो है लगभग लगभग इनक्वालिटी अगर हम लोग इंडिया में बात करें तो पॉइंट थ्री फाइव के लगभग बैठता है Gini Coefficient. Gini Coefficient अगर जीरो होता है <clears throat> और वन होता है, ये शो करते हैं इनइक्वालिटी और इक्वालिटी। अगर जीरो होता है Gini Coefficient तो परफेक्ट इक्वालिटी होती है, और अगर वन होता है तो परफेक्ट इनइक्वालिटी होती है। तो इंडिया जो के अंदर जो है इस समय पॉइंट थ्री फाइव के लगभग लगभग point three three, point three four उतनी इनइक्वालिटी है, और जो कि पिछले जो है काफी समय से इंक्रीज हो रही है जब से हम लोगों ने एलपीजी रिफॉर्म किए हैं 1991 के बाद, आ, क्योंकि ओपन इकोनॉमी मार्केट है जब हम लोगों ने एक्सेप्ट किया है तो कुछ लोगों के पास डेफिनेटली पैसा ज़्यादा हो ही जाता है, है ना, वो सारी चीज़ें हैं। आप देखिए अमेरिका को देख सकते हो, यहाँ पे अमेरिका में और कुछ साउथ अमेरिकन कंट्रीज वगैरह में इनइक्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। चाइना के अंदर भी इनकम इनइक्वालिटी काफ़ी ज़्यादा है, हालांकि बोलने को चाइना एक कम्युनिस्ट कंट्री है, बट स्टिल आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो पर्पल कलर जो चाइना का है वही यूएसए का है। लेकिन आप ये चीज़ देखिए कि <clears throat> ये जो पिंक कलर है जो ब्राजील में आपको नजर आ रहा है, है ना, यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा इनइक्वालिटी है। तो इसको देख के आप कंप्लीटली हम लोग पहचान सकते हैं। जबकि आप इसको देखिए, आप जो है ऑस्ट्रेलिया को देख सकते हो, है ना, ऑस्ट्रेलिया को देखिए, कनाडा को देखिए, ये इंडिया से फिर भी ठीक है कंपैरेटिवली, है ना, इंडिया के कंपैरिजन में यहाँ पे इक्वालिटी थोड़ी ठीक ठाक है। तो ये जो है थोड़ा सा आप यहाँ से इस तरह से इसमें थोड़ा अंदाजा लगा सकते हो अबाउट Gini Coefficient. इकोनॉमी का टॉपिक रहता है, कभी बाद में अच्छे से डिस्कशन करेंगे, या फिर आपकी जो इकोनॉमी के बेसिक कॉन्सेप्ट्स है वहाँ पे आप Gini Coefficient, Lorenz curve, Phillips curve, है ना, ये सारी चीजें पढ़ते हो। दोस्तों जो अगला आर्टिकल हमारे पास वो है Finland Sweden apply to join NATO. तो फाइनली दोनों कंट्रीज ने अप्लाई कर दिया है NATO के लिए, क्योंकि भैया रशिया इनको भी अटैक कर सकता है, खतरा सर पे मंडरा रहा है, तो अपने आप को बचाने के लिए इन्होंने NATO के लिए अप्लाई कर दिया। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत है, देखिए NATO जो है वो मेजोरिटी बेसिस पे नहीं चलता है, NATO चलता है सेंसस कंसेंसस बेसिस पे। तो NATO के अंदर जितनी भी कंट्री है, जब वो सारी की सारी कंट्री अग्री करती हैं तभी उस कंट्री को NATO का मेंबर बनाया जा सकता है। और इस समय यहाँ पे जो टर्की है भैया वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है इनके लिए, क्योंकि टर्की का कहना है कि मैं इसको कभी भी अप्रूव नहीं करूंगा, क्योंकि स्वीडन और फिनलैंड इन्होंने हमेशा मेरी रा, मेरे रास्ते के अंदर अड़ंगा अड़ाया है। क्योंकि देखिए जो है एक कुर्दिश जो ग्रुप्स हैं वहां पे इस टर्की के साथ जो लड़ाई लड़ते रहते हैं, और टर्की जो है कुर्दिश लोगों को टेररिस्ट समझता है, कुछ कुर्दिश ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली, उनको टेररिस्ट समझता है। लेकिन स्वीडन और फिनलैंड हमेशा से इनको सपोर्ट करते रहे हैं, तो इनके बीच में जो है छत्तीस का आंकड़ा है, बहुत अच्छे से इनके अच्छे रिलेशन है नहीं। इसलिए टर्की ने कहा कि भैया मैं आपको कभी भी अप्रूव नहीं करूंगा, क्योंकि टर्की जो है वो NATO का मेंबर है, ये आपको समझना चाहिए, ठीक है। Let's see इसके अंदर क्या रहेगा, टर्की को ये लोग कैसे मनाते हैं, नहीं मनाते हैं, क्योंकि अमेरिका यहाँ पे अकेला कुछ नहीं कर सकता। अमेरिका चाहे जितना मर्जी अग्री करे, जब तक सारी कंट्री अग्री नहीं करती हैं आप उसको NATO का मेंबर नहीं बना सकते।
दोस्तों अगला जो टॉपिक हमारे पास वो है confusion over the status of the Assam NRC. हालांकि NRC एक बहुत पुराना टॉपिक है, बहुत बार इसको हम लोग कर चुके हैं, आ, लेकिन इसको लेकर कंफ्यूजन अभी इसलिए है क्योंकि देखिए NRC की एक लिस्ट होती है, है ना, NRC की एक लिस्ट होती है और उस लिस्ट के अंदर कुछ डिस्प्यूट वगैरह होते हैं। अगर किसी के स्टेटस के ऊपर डाउट होता है तो फिर हमने फॉरेन ट्रिब्यूनल बना रखे हैं, तो वो केस जो है फॉरेन ट्रिब्यूनल के पास जाता है, जो उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं उसके वेरीफाई करते हैं और फिर डिसाइड करते हैं कि वो पर्सन इंडियन सिटीजन है या फिर वो फॉरेनर है, मतलब या फिर वो मतलब उसको फिर वापस भेजा जाए, डिटेन कैंप वगैरह में रखा जाता है। तो ये सारी चीज़ होती है और ये सारे का सारा काम जो है सुप्रीम कोर्ट की देखरेख में होता है, ठीक है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही इनिशियली गाइडेंस दिया था कि ये बनाया जाए एंड ऑल दैट। एनीवेज, तो सुप्रीम कोर्ट की उसमें देखरेख में होता है, लेकिन मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि भैया ये ये NRC फाइनल नहीं है, अभी एक और NRC बनेगा जिसमें हम लोग दोबारा से डॉक्यूमेंट को रीवेरीफाई करेंगे, खासकर जो बांग्लादेश के साइड में डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहां पे बहुत सारे बांग्लादेशी रिफ्यूजीज हैं, उनका कहना है कि यहाँ पे डेटा काफी गड़बड़ में है, है ना, तो डेटा अच्छा नहीं है, तो इसलिए हम इसको दोबारा से वेरीफाई करेंगे। लेकिन फॉरेन ट्रिब्यूनल के ऑफिसर्स कह रहे हैं कि नहीं सर, जो हम लोग कर रहे हैं वो फाइनल है, आप इसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं कर सकते। तो इसके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन है यहाँ पे NRC वगैरह को लेके। और अगर आप NRC के बारे में थोड़ा सा पढ़ना चाहें तो हम इसको डेफिनेटली पढ़ सकते हैं। देखिए <clears throat> हम जो है यहाँ पे देख सकते हैं NRC के बारे में, आज के न्यूज़पेपर में जो है अच्छे से NRC के बारे में दिया हुआ है, तो थोड़ा सा आप जानना चाहो तो पढ़ सकते हो कि NRC कोई नया टॉपिक नहीं है, NRC एक एक्चुअली काफ़ी पुराना टॉपिक है और 1950 से एक्चुअली आज़ादी के बाद से ही इसके लिए कार्रवाई हुई थी। और NRC को अगर थोड़ा सा हम लोग देखें तो हम लोग इसको थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा, हाँ जी ये रहा, ठीक है। तो, तो NRC को लेके कंफ्यूजन है वो तो आपको मैंने बता दिया क्यों है, और लेकिन NRC कोई आज का टॉपिक नहीं है। इंडिया में पहला जो सेंसस हुआ था 1951 में हुआ था, ठीक है, और उसी समय से NRC की डिमांड चल रही थी। NRC का मतलब ये होता है कि जो इंडियन सिटीजन है भैया उनका अलग से रजिस्टर बना दीजिए, ठीक है। और NRC उस समय सारे देश में होना था, इससे हमें यह पता चलता कि इंडिया में इलीगल इमिग्रेंट्स कितने हैं और इंडियन सिटीजन कितने हैं। लेकिन उस समय ये सिर्फ आसाम के अंदर ही हो पाया, पूरी कंट्री में NRC नहीं हुआ, सिर्फ आसाम के अंदर ही हुआ, ध्यान रखना आपने, ठीक है। बाद में जो है 1971 में जब बांग्लादेश वॉर हुआ तो बहुत सारे लाखों की संख्या में बांग्लादेशी रिफ्यूजी जो है इंडिया में आए, और जब वहां की लोकल पॉपुलेशन को ये लगने लगा कि भैया ये तो बांग्लादेशी ज्यादा आ गए हैं, और आसाम के अंदर कई जगह ऐसी हैं जहां पे वहां के लोकल लोग माइनॉरिटी में चले गए हैं और बांग्लादेशी माइग्रेंट्स जो है वो इमिग्रेंट जो है वो रिफ्यूजी जो है वो वो मेजोरिटी में चले गए हैं, जिसकी वजह से 1979 से लेकर 1985 तक आसाम में बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुए। वहां के कई सारी संस्थाएं थी, इवन स्टूडेंट संस्थाएं भी थी जिन्होंने बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट किया, वायलेंस वगैरह भी खूब सारा हुआ। फिर फाइनली 1985 में आसाम अकॉर्ड किया गया।
आसाम अकॉर्ड। और आसाम अकॉर्ड के अंदर ये कहा गया कि जो इंसान इंडिया में 1971 यानी कि एक डेट रखी गई मार्च 24 1971, जो आदमी इंडिया में इससे पहले आया है वो तो ठीक है, वो तो हमारा सिटीजन है, लेकिन जो आदमी 1971 के बाद में आया है उसको हम लोग सिटीजन डिक्लेयर नहीं करेंगे, उसको हम लोग एज अ रिफ्यूजी डिक्लेयर करेंगे, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें हो रही थी, लेकिन वो फिर चलता रहा पूरे का पूरा मामला, NRC को बार बार रिन्यू नहीं किया गया। फाइनली 2014 के अंदर जो है, और जब सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये बाद में केस पहुंचा, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया आप NRC करवाइए, तो फाइनली NRC अभी आसाम के अंदर हो रही है, ठीक है। और इस NRC के अंदर जब कंप्लीट हुआ तो ये पाया गया कि 19 लाख लोग, एक्चुअली 19 लाख से भी थोड़ा ज्यादा ही है, 19 लाख लोगों को इलीगल डिक्लेयर किया गया, क्योंकि इनके पास डॉक्यूमेंट ही नहीं थे ये प्रूफ करने के लिए कि वो आसाम में 1971 से पहले आए रह रहे हैं। तो बहुत बड़ा नंबर है। और अगर हम लोग आप लोग रिलीजियस लाइंस की बात करिए तो इसमें लगभग 14 से 15 लाख हिंदूज थे और 4 से 5 लाख लगभग जो है मुस्लिम्स थे। अगर आप रिलीजन की बात करें तो हालांकि इसकी जरूरत नहीं है, बट स्टिल क्योंकि गवर्नमेंट बार बार इस मुद्दे को उठाती है बांग्लादेश को लेके, और बांग्लादेश भी इस कंसर्न को बार बार उठाता है कि भैया जो आसाम के अंदर जो इलीगल जो रिफ्यूजीज हैं वो सारे के सारे जो है बांग्लादेशी नहीं है। इंडिया में भी बहुत सारे लोगों के पास अपने डॉक्यूमेंट नहीं है। सीधी सी बात है, देखिए 1971 भैया 50 सालों का डेटा आप कहाँ से लेके आओगे ना। इंडिया में उस समय कोई इतना ज़्यादा पेपर वर्क वगैरह होता नहीं था, लोगों के पास अपने ज़मीन के कागजात नहीं हैं, बहुत लोगों के पास आधार नहीं है, राशन कार्ड नहीं है, और और फ्लड वगैरह बहुत आता है आसाम में, तो कई बार लोगों के घरों से पूरा फ्लड से जो है वो पेपर वेपर गायब हो जाता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत दिक्कतें यहाँ पे हैं, डेफिनेटली हैं, आ, लेकिन फिलहाल NRC की प्रोसेस वहाँ पे चल रही है, ये एक सच्चाई है, ठीक है। तो let's see तो इसमें आगे फ्यूचर में क्या रहता है। और कई बार तो NRC में अंदर ऐसा भी हुआ है कि जो फादर है उसको सिटीजन डिक्लेयर कर दिया गया, लेकिन उनके बच्चों को जो है वो नॉन सिटीजन डिक्लेयर कर दिया गया। बहुत बहुत चीजें हैं वहां पे। कई बार तो ऐसे आर्मी, इंडियन आर्मी के ऑफिसर्स भी हैं जिनको NRC से बाहर निकाल दिया गया क्योंकि उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं थे 1971 से पहले। भैया उसकी स्कूलिंग इंडिया में हुई, उसका उसने कॉलेज इंडिया में किया, उसने इंडियन आर्मी के अंदर सर्व किया है, लोग यहाँ पे टीचर्स हैं, बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर्स हैं, जिनको जिनके पास 1971 से पहले के डॉक्यूमेंट थे ही नहीं, तो उनको NRC से बाहर निकाल दिया गया। तो काफी कंट्रोवर्शियल मुद्दा तो ये है डेफिनेटली, लेकिन क्योंकि डिमांड है, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया है, तो इसको करना भी पड़ रहा है। एनीवेज, अगला जो टॉपिक हमारे पास आता है दोस्तों वो है India's vulnerability to the drought. देखिए जब ड्रोट की हम लोग बात करते हैं तो एक्चुअली यहाँ पे एक रिपोर्ट निकाली गई है by United Nation Convention to Combat Desertification. ये रिपोर्ट का पूरा मामला है। इन्होंने ड्रोट के बारे में एक रिपोर्ट निकाली है जिसका नाम है ड्रोट इन नंबर्स, ठीक है। ये आपने थोड़ा ध्यान रखना है, ड्रोट इन नंबर्स इस रिपोर्ट का नाम है। यूएनसीसीसीडी ने इसको किया है रिलीज, ठीक है। अभी यूएनसीसीडी क्या है, देखिए आपको थोड़ा मैं अगर पीछे लेने के जाना चाहूं तो आपको एक चीज बताता हूं मैं कि जो है 1992 में अर्थ समिट हुआ था, ये सबको पता है, है ना। और उस अर्थ समिट के अंदर क्या हुआ था, अर्थ समिट कहाँ पे हुआ था, रियो में हुआ था। इस रियो के अंदर जो है कई सारी चीजें कही गई थी। पहली बात यह कही गई थी हमें क्लाइमेट चेंज से लड़ना है। दूसरी बात कही गई थी हमें बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना है। तीसरी बात यह कही गई थी हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है। एक चीज ये कही गई थी कि भैया हम लोगों को डेजर्टिफिकेशन रोकना है, डेजर्टिफिकेशन, ठीक है। तो यहीं से जन्म हुआ यूएनसीसीडी का, United Nation United Nation Convention Combat the Desertification, यहां से वो रिलीज हुआ। और 195 कंट्रीज के मेंबर होते हैं और इसकी हर साल जो मीटिंग होती है उसे बोलते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी। एक्चुअली सभी को कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी बोलते हैं, लेकिन उसका एजेंडा अलग अलग होता है। यहाँ पे एजेंडा होता है डेजर्टिफिकेशन। और इंटरनेशनली यही एकमात्र ऐसी संस्था है जो और ऑर्गेनाइजेशन है या फिर ग्रुप है जो कि डेजर्टिफिकेशन के बारे में बात करता है। तो ये आपको थोड़ा पता होना चाहिए। तो ड्रोट के बारे में इन्होंने बहुत सारी चीजें बोली हैं, क्योंकि अभी जो है मीटिंग चल रही है अबीजान में, कोटे डिवोयर में, तो ये इनका कोप 15 चल रहा है, basically it is COP 15 going on. तो उन्होंने बहुत सारी चीजें बोली हैं ड्रोट को लेके। इन्होंने कहा है कि देखो भैया दो हज़ार बाद, दो हज़ार, दो, टू थाउजेंड के बाद से दुनिया भर में जो है 29% केसेस बढ़ गए हैं ड्रोट के, और हर साल जो है ज्यादा से ज्यादा ड्रोट आता है, ठीक है, ये इन्होंने बात कही है। और इसके अंदर अभी उन्होंने ये बात बोली है कि 2050 तक जो है वो ड्रोट के केसेस और भी ज्यादा बढ़ जाएंगे डेफिनेटली। और जो है 1971 से लेके अभी तक 2022 तक 45% से 50% तक केसेस जो है वो ड्रोट के इंक्रीज हो गए हैं। यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि पिछले साल जो है ऑस्ट्रेलिया में इतना भयंकर ड्रोट हुआ कि वहां पे कितना ज्यादा वाइल्ड फायर हुआ, कई बिलियन जो है छोटे 3 बिलियन से ज्यादा जो है जानवर मर गए या डिस्प्लेस हो गए। तो ये चीज उन्होंने बोली है। उन्होंने ये भी कहा है कि आने वाले समय में सबसे ज्यादा जो ड्रोट होगा वो अफ्रीकन कंट्रीज में और मेडिटेरेनियन कंट्रीज में होने वाला है। इंडिया को लेकर भी उन्होंने कई सारी बातें कही हैं कि इंडिया भी काफी ज्यादा ड्रोट प्रोन कंट्री है, वाटर स्कार्सिटी यहाँ पे रहने वाली है, तो इंडिया को भी कुछ ना कुछ स्टेप यहाँ पे लेने चाहिए। एक बात इन्होंने कही है, ड्रोट मतलब जिसमें हम लोग कह सकते हैं कि वाटर की कमी हो गई है। तो ड्रोट अगर ज्यादा होंगे तो महिलाओं का ज्यादा से ज्यादा समय वो सिर्फ पानी कलेक्ट करने में ही चला जाएगा। तो इनका कहना है कि अगर ड्रोट की कंडीशन ऐसी ही रही तो फ्यूचर में औरतों को अपना 40% एनर्जी वो सिर्फ वाटर कलेक्ट करने में ही चला जाएगा। तो भैया जब इतना पानी सिर्फ वाटर कलेक्ट करने में ही जाएगा तो वो लोग बाकी काम कब करेंगे, है ना। तो ये जो है कुछ चीजें इस रिपोर्ट के अंदर कही गई है, आप डेफिनेटली इस रिपोर्ट को पढ़ सकते हो, कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आप इसको कलेक्ट कर सकते हो, फ्यूचर में डेफिनेटली वो आपके काम आएगा। उसके बाद अगला एक हमारे पास जो है आज का आर्टिकल ये है, देखिए कहता है कि on a quest for the real pan India cinema. हालांकि देखिए पहले ऑलरेडी यूपीएससी में सवाल पूछा जा चुका है, जिसमें सवाल ये पूछा गया था कि जो वीमेन का पोर्ट्रेल होता है, वीमेन का जो को पोर्ट्रे किया जाता है सिनेमा में, वो अच्छे तरीके से नहीं किया जाता है। वीमेन को कैसे पोर्ट्रे किया जाता है, या तो मोस्टली वीमेन को हाउस वाइफ पोर्ट्रे किया जाता है, है ना, जो कि पति की सेवा करती हैं, बच्चों के लिए टिफिन बनाती हैं। बहुत ही कम ऐसा होता है कि हमारे सिनेमा में या जो एडवर्टीजमेंट वगैरह हम लोग देखते हैं उसमें वीमेन को एक बहुत ही एम्पावर्ड वीमेन दिखाया जाता है।
है ना। या तो वो ज़्यादातर जो है ब्यूटी प्रोडक्ट्स करती हुई नजर आती हैं, या फिर मार्केट से सब्जियां खरीदती हुई नजर आती हैं, या फिर इनको एज अ सेक्सुअल ऑब्जेक्ट जो है वो पोर्ट्रे किया जाता है हमारी एडवर्टीजमेंट वगैरह में, वो सब देख सकते हो ना। इवन जो परफ्यूम की एड होती है, जो मेल परफ्यूम होते हैं, वहां पे भी फीमेल को दिखाया जाता है। छोटी छोटी चीज़ों में फीमेल को दिखाया जाता है, एक पोर्ट्रे किया जाता है एक सेक्सुअल ऑब्जेक्ट के रूप में। इसको लेके ऑलरेडी एग्जाम में सवाल पूछा जा चुका है about the portrayal of women in cinema and the advertisement and TV, किया जा चुका है। तो इसीलिए जो है यहाँ से सवाल डेफिनेटली पूछा जा सकता है कि किस तरह से जो ट्रेंड चेंज हो रहा है आ, हमारे इंडिया में सिनेमा का। तो पहले सिनेमा को बेसिकली हिंदी सिनेमा और जो है सदर्न सिनेमा भी नहीं कहेंगे, उससे कहा जाता था local language cinema, regional cinema जिसको कहा जाता है। तो पहले ये एक डिस्टिंक्शन हुआ करता था कि जो मलयालम, जो कन्नड़ा, जो तमिल फिल्में बनती थी उसको कहते थे रीजनल सिनेमा, और जो हिंदी सिनेमा होता था इसे कहते थे पैन इंडिया सिनेमा, जो कि डिस्टिंक्शन 1970s और 1980s में बहुत ज्यादा हुआ करती थी। इवन कई ऐसे साउथ के ऐसे एक्टर्स हैं जिन्होंने ये बात कही है, जैसे चिरंजीवी ने ये बात कही कि 1980s में उनको काफ़ी ह्यूमिलेशन होता था जब वो अवार्ड फंक्शन वगैरह में जाते थे, और सारे के सारे अवार्ड जो है वो हिंदी सिनेमा को दिए जाते थे, रीजनल सिनेमा को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया जाता था। लेकिन अभी वो चीज़ें चेंज हो रही हैं, जैसे कि हम लोग देख सकते हैं, जैसे मूवी आई थी आर आर आर, इससे पहले जो है बाहुबली मूवी आई थी, और अभी रिसेंटली पुष्पा एक मूवी आई थी। तो इन मूवीज ने जब इनको हिंदी में डब कर दिया गया तो इन्होंने वो उस नोशन को तोड़ दिया है जिसमें ये कहते थे कि अच्छा भैया वो तो रीजनल सिनेमा है, वो नॉर्थ इंडिया में चलेगा नहीं, बट ऐसा हुआ नहीं। इन मूवीज ने हिंदी मूवीज से बढ़ के यहाँ पे जो है काम किया है, है ना, बहुत पैसा भी कमाया है, बहुत पॉपुलैरिटी भी हासिल की है। वो तो सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन इस चेंज का कारण क्या है, इसके पीछे एक्चुअली में इसके पीछे क्या हो रहा है। देखिए एक नजर आपके चीज नजर आएगी कि जितने भी जो मूवीज जो यहाँ पे सुपरहिट रही हैं, इनका कहीं ना कहीं जुड़ाव जो है वो मिट्टी से रहा है। मास मूवी है ये, है ना, क्लास मूवी नहीं है। यूजुअली जो मास ऑडियंस होती है, जो रूरल ऑडियंस होती है, उसको टारगेट करके फिल्में बनाई गई हैं। जबकि हिंदी सिनेमा में जो मूवीज बनाई जा रही थी काफी सालों से, वो मास से रूरल इंडिया से उसका कनेक्शन टूट गया था। वो ज्यादातर फिल्में बनाई जाती थी वो अर्बन एरियाज में जो है सेटिंग होती थी उनकी, अपर अपर मिडिल क्लास, है ना, एनआरआई, उस तरह की फिल्में बनाई जा रही थी जो कि लोकल आदमी से उसका कनेक्शन नहीं था। लेकिन ये सदन मतलब जो अलग दूसरी लैंग्वेज में फिल्में बनाई जा रही हैं, वो ये उनका कनेक्शन जो है सीधा मास के साथ होता है, इसीलिए जो है वहां पे ये चीज हुई है। एक और चीज जो यहाँ पे दिखाई जाती है यूजुअली, जो कि यहाँ पे इन्होंने इंडिकेट किया है, एग्जाम्पल भी दिया इन्होंने एक्चुअली, क्योंकि देखिए आर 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 जो मूवी है वो एक हिस्टोरिकल जो है ड्रामा के ऊपर बनी हुई है, जिसमें दो फ्रेंड होते हैं, एक का नाम राम होता है और दूसरे का नाम भीम होता है। भीम को दिखाया गया है एक ट्राइबल पर्सन, है ना, जो कि काफी हम्बल है, और राम को दिखाया गया है कि इलीट क्लास और जो कि हायर कास्ट से बिलोंग करता है। तो ये ट्राइबल और हायर जो है you know ब्राह्मण और वो सब दिखाया गया है। इसमें यह दिखाया गया है कि भीम किस तरह राम को कहते हैं कि तुम मुझे पढ़ना लिखना सिखाओ, मुझे पढ़ना लिखना नहीं आता है। लेकिन हिस्टोरियंस का कहना है कि ये पोर्ट्रेल बिल्कुल गलत है। यूजुअली फिल्मों में ऐसा दिखाया जाता है कि जो ट्राइबल लोग हैं उनको सिर्फ और सिर्फ जो है ब्रिटिश ही परेशान करते थे, बट ऐसा नहीं है, ब्रिटिश के अलावा बहुत सारे इंडियन लोग भी ऐसे थे, मनी लेंडर्स थे, बहुत सारे जो लोकल जमींदार वगैरह थे वो भी उनको उतना ही एक्सप्लॉइट करते थे जितना ब्रिटिशर्स एक्सप्लॉइट करते थे, जबकि फिल्मों में यूजली ऐसा नहीं दिखाया जाता है, है ना। तो एक पोर्ट्रेयल जो है वो थोड़ा सा उसको डिस्टोर्ट कर दिया जाता है फिल्मों के द्वारा, क्योंकि ऑडियंस को इंप्रेस करना रहता है या आप कुछ भी उस बात को कह सकते हो। और जबकि भीम के बारे में ये कहा गया कि ट्राइबल लीडर थे, ये ये गोंड लीडर थे। एक्चुअली में जो है भीमा एक गोंड लीडर हुआ करते थे जिन्होंने एक नारा भी दिया था जिसे कहा जाता है जल जंगल जमीन, जल जंगल जमीन। लेकिन इस फिल्म के अंदर यह दिखाया गया कि ये जो जल जंगल जमीन का नारा है वो भीम ने नहीं बल्कि राम ने दिया था, जबकि एक्चुअली में इसका उल्टा है। और भी कई सारी चीजें दिखाई जाती हैं, जैसे पुष्पा मूवी में क्या दिखाया गया था कि जो लोअर कास्ट, एक लोअर कास्ट पर्सन है वो अपने ओप्रेसर्स के अगेंस्ट में लड़ता है, है ना। तो वो कास्ट जो है डिफरेंसेस किस तरह से दिखाए जाते हैं वो चीज़ भी जो है सिनेमा के अंदर दिखाई जाती है when it comes to mass cinema, है ना। तो वो सारी की सारी चीज़ें जो है यहाँ पे कही गई हैं कि इस तरह से over a period of time change हो रहा है। तो अभी अगर आप पैन इंडिया की बात करते हो तो पैन इंडिया भी सिर्फ हिंदी नहीं रहा है। अभी जो सिनेमा जो हमारी समाज के साथ जुड़ेगा, जो हमारे समाज के रियलिटी को दिखाएगा, ठीक है, वो उसे हम लोग पैन इंडिया सिनेमा कहेंगे, राइट। सिर्फ मल्टीप्लेक्सेस में चलना ही ठीक नहीं है। जो छोटे जो tier two tier three cities होते हैं जहाँ पे छोटे सिनेमा हॉल होते हैं, सिंगल स्क्रीन सिनेमा हॉल होते हैं, उनकी सच्चाई को भी कैप्चर करना पड़ेगा। सिर्फ अर्बन रियलिटी को ही आप कैप्चर नहीं कर सकते। और बाकी जो समाज का पोर्ट्रेल होता है लोअर कास्ट, अर्बन कास्ट, जो रेस के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे जो फीलिंग है जो जनता को दिखाई जाती हैं, और एक कल्ट फिगर दिखाया जाता है जिसमें एक हीरो होता है वो हजारों लाखों लोगों पे भारी पड़ जाता है, तो उस तरह के पोर्ट्रेल जो आप दिखाते हो लार्जर देन लाइफ, तो कहीं ना कहीं जो है ये हमारी आ, समाज में जिस जब इस तरह की फिल्में हिट होती हैं तो ये दिखाता है कि लार्जर ऑडियंस अभी भी उसी सिनेमा को पसंद करती है। तो थोड़ा सा अगर हमें एक इंडिया में अगर हम लोग देखें कल्चर डाइवर्सिटी की बात करते हैं तो सिनेमा और स्पोर्ट्स ये दो चीजें ऐसी हैं जो एक काफी ज्यादा रोल प्ले कर सकती हैं, यहाँ पे यूनिफिकेशन के लिए रोल प्ले कर सकती हैं रादर देन द डिवीजन। जब से साउथ की फिल्में हिट होना शुरू हुई है रीजनल सिनेमा नॉर्थ इंडिया में, तो एक डिवीजन सा चला चल पड़ा है, Hindi non versus non Hindi, है ना, जो कि नहीं होना चाहिए, बल्कि सिनेमा को एज अ सिंगल यूनिट वो ऊपर उठना चाहिए और समाज को जो है वो यूनिफिकेशन का काम करना चाहिए। बेसिकली वो इस पूरे Editorial में अच्छे तरीके से बताया गया है। यहाँ पे एक और छोटा सा आर्टिकल है दोस्तों, आप पढ़ सकते हो। एक्चुअली ये यूजीसी के रूल्स के बारे में है। और देखिए यूजीसी ने पहले रूल दिया था कि जो आदमी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ाएगा तो उसके पास कम से कम पीएचडी होना चाहिए, लेकिन अभी जो है यूजीसी ने अपने उसको वापस ले लिया। उन्होंने कहा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ाने के लिए पीएचडी की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि सबसे बड़ी उन्होंने ये बात कही कि देखिए अभी हमारे पास दस हजार के लगभग जो है टीचिंग पोस्ट खाली पड़ी हुई है, तो अगर आप सिर्फ पीएचडी वालों को हायर करोगे तो वो नहीं हो पाएगा, तो इसलिए उन्होंने इस रूल को वापस कर लिया। लेकिन आर्टिकल ये कहता है कि यार पीएचडी एक, एक बंदा पीएचडी वाला है और एक बंदे ने मान लो सिर्फ नेट क्लियर किया हुआ है, उसने पीएचडी क्लियर नहीं किया है, दोनों की टीचिंग में फर्क होता है। पीएचडी वाला एक स्कॉलर होता है, एक रिसर्चर होता है जो कि ओरिजिनल टीचिंग करता है। एंड जो नेट वाला है या जिसने एमए वगैरह किया है, एमफिल किया है, पीएचडी नहीं किया है, वो आदमी रिसर्चर नहीं होता है, है ना। वो आदमी सिर्फ वही पढ़ा सकता है जो बुक्स के अंदर लिखा हुआ है। लेकिन पीएचडी वाला आदमी एक, एक न्यू पर्सपेक्टिव लेके आ सकता है, एक बिल्कुल नया जो है थॉट प्रोसेस लेके आ सकता है। तो आप पीएचडी वाले को और नॉन पीएचडी वाले के टीचर्स को कंपेयर नहीं कर सकते। तो ऐसा बेसिकली इस आर्टिकल के अंदर कहा गया है कि हमें पीएचडी स्कॉलर्स की ज्यादा रिक्वायरमेंट है। हाँ, वैकेंसी वगैरह ठीक है, वो आपको फुलफिल करिए, लेकिन कम से कम जो है इस डिस्टिंक्शन को आप इतना ज्यादा मत तोड़िए। इस, इससे जो है कंट्री में बेसिकली रिसर्च ही कम होगा, है ना, नया रिसर्च सामने आ नहीं पाएगा और कुछ ना कुछ नया कंट्रीब्यूट नहीं हो पाएगा। क्रिटिकल थिंकिंग समझ लीजिए, लिटरेचर के अंदर समझ लीजिए, इसलिए पीएचडी को आप जो है थोड़ा सा डाउनग्रेड नहीं कर सकते, बेसिकली वो इस आर्टिकल के अंदर बताया गया है। बाकी तो और इस यहाँ पे कुछ खास इतना मुझे लगा नहीं। और आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर हम आपको हमारा current affairs का प्रोग्राम ज्वाइन करना है तो आप डेफिनेटली कर सकते हो। हर सैटरडे को हम यहाँ पे क्लासेस करते हैं, वीकली मैगजीन आपको देते हैं, मंथली मैगजीन आपको देते हैं, और Prelims और मेंस दोनों के पर्सपेक्टिव से वो कवर करवाया जाता है। और मेंस 2023 तक वो वैलिड रहने वाला है। तो आई होप सभी बच्चे जाकर उसको ज्वाइन करें। व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है, ज्वाइन करने के लिए आप इस पर मैसेज कर सकते हो, पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी दिया हुआ है, उस पर जाकर क्लिक करके आप फॉर्म फिलअप करके एडमिशन ले सकते हो। सिर्फ सेवेंटी नाइन हंड्रेड रुपीज जो है इसकी हम लोगों ने फीस रखी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आई होप आपको एनालिसिस समझ में आया होगा। Thank you very much, all the best, जय हिंद।